नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कोरोना से निपटने में लगी मेडिकल टीम और सरकारी कर्मचारियों पे हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। मुरादाबाद के बाद जो ताज़ा घटना सामने आई है वो शर्मसार करने वाली है और ये घटना है कर्नाटक के Padarayanapura की। दरअसल हुआ ये था कि वहाँ पे बृहद बेंगलुरु महानगर पालिका BBMP के कर्मचारी गए थे इलाके में, क्योंकि उन्हें पता चला था कि कुछ ऐसे लोग हैं जो सेकेंडरी सोर्स के टच में आए हैं, यानी कि दूसरे तीसरे व्यक्ति के टच में आए हैं जहाँ पे कि कोरोना पॉजिटिव के केस ऑलरेडी मिले हुए थे, लिहाजा उनको एहतियातन quarantine करना था। BBMP के कर्मचारी वहां पे पहुंचे, लोगों को समझाने बुझाने की कोशिश की और बताया कि किस तरह के केसेज आ रहे हैं सामने, इसमें आपको क्या करना है। बताते ये हैं कि कुछ लोग इस बात के लिए तैयार थे कि हाँ, जिस तरीके की घटनाएं हुई हैं उसके बाद quarantine होने के लिए वो तैयार हैं, लेकिन इसी बीच में कुछ लोगों ने मौके का फ़ायदा उठा करके कुछ लोग को उकसाया और BBMP के कर्मचारियों पे हमला बोल दिया। उन लोगों ने जो अपना वहाँ पे बैठने की जगह वगैरह बनाई थी उसको उखाड़ करके फेंक दिया और कर्मचारियों को पीटने लगे। कर्मचारियों के सामने सिवाय हाथ जोड़ने के और कोई रास्ता नहीं था। वो हाथ जोड़ते रहे, बचाने की गुहार करते रहे, लेकिन आक्रोशित लोग जो थे वो शांत होने का नाम नहीं ले रहे थे। फिर सूचना मिली, पुलिस मौके पे पहुंची, उसके बाद कार्रवाई का दम भरा जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि हम लोग कब तक नासमझ बने रहेंगे? क्यों नहीं कोरोना की गंभीरता को समझते हैं? यदि कोई सरकारी कर्मचारी, मेडिकल टीम, पुलिस आपसे ये कह रही है कि आपके यहाँ ऐसे केसेज मिले हैं और आपको quarantine होना पड़ेगा, तो इसमें क्या दिक्कत है? आखिरकार अपनी जान की हिफाजत आप क्यों नहीं चाहते हैं? हम क्यों नहीं चाहते हैं? इन सरकारी कर्मचारियों पे क्यों हमला करते हैं जो लोग अपनी जान हथेली पर लेकर के अपनी भूमिका, अपना फर्ज अदा कर रहे हैं? कुछ तो सोचिए, लेकिन हम हैं कि मानते नहीं, सोचने को तैयार नहीं, खुद तो कुछ करते नहीं हैं और सिस्टम को कुछ करने नहीं देना चाहते। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।